शुक्रवार की दो पहर हुई जमाजम बारिश ने लोग को भीजन गर्मी से राहत तो पहुचाई है लेकिन सड़क पर लगे जल्यमाव से लोग काफी परिशान हुए लोगों को पिछले साल की देनीय स्थिति का खयाल भी आ गया जब शहर के जायातर गली महले डूबे हुए थी लोग का घरों से निकलना मुश्किल हो गया था लेकिन इस बार जिला प्रशासन बारिश के पहले ही ववस्थाओं को ठीक करने में लगी हुई है पिछले साल जून महिने में 327 mm वर्शा हुई थी जिसके कारण भीशन जलनिकासी की समस्या उत्पन हो गई थी दुर्गा पूजा से लेकर दीपा वली तक जल्यमाव की कारण लोग परेशान रहे इस वर्श अब तक लगभग 100 mm की बारिश हुई है मौसम वभग की अनुसार अगले कुछ दिनों तक लगातार वर्शा होने की संभावना है जब जब बर्सात होती है बर्सात क्या मतलब बर्सात नाम का भी अगर थोड़ा सा फानी हो गया तो गरीमनात मंदीर एडिया डूब जाना है और बर्सों सम्सुनते आ रहे हैं यहां के ठिकदार हो या फिर मानिये पार्सात हो या पिर जिला पर्सात हो जिसके तरफ से बस एक बार दिखावे के लिए सफाई हो गया उसके बाद जब भी बारिस हुआ पानी लग जाना है कमर पर पानी लग जाता है हम लोग जबते हो समाले तब से यह देखते आ रहे हैं और आज भी करते हैं वहां सुध गंगा जल लेके आते हैं और यहां सुध हो जाते हैं कैसा पानी है नहीं है नाले की पानी है किसी का बातरूम का पानी है बगल में द्रम चाला है उसका पा तुरा पानी लगा हुए आसूद पानी है यहां भीवास्ता अच्छा करना चाहिए सरकार को यह बहुत दीकत हता है आने जाने में बहुत ज्यादा कच्छा लगा हुए है मंदिर के सामने तो सबसे पहले साफ सफाई रखना चाहिए जी सबसे पहले साफ सफाई होना चाहिए तो मंदिर के आगे इतना कच्रा लगा हुए है पुरा पानी बढ़ा हुआ है आने जाने में बहुत बहुत दिकत परसानी हुए है अभी तो कोई सुन्माई नहीं हुआ है अब तो साफ सपाई कुछ भी नहीं हो रही है तो दियान देना चाहिए यही श्तिती है प्रियंका कुमारी हाँ बहुत देख सब्सक्राइब है पानी तो लगा हुगा है है छानाद है तिषटा का मशे työ वह रखव तरह भाज़ वह मत आधना जा तरए किसी तऱ एट आदमी गुज्दा मोट जान आधनानली के सफाइ ऊते हम अन्हें खिस नहीं हो रहा है जो अपना अनगता है जही चालिस अथो पिंगय तक अभी साफ नहीं हो ता हाँ हर साल होता है एक अन्दीना भी हो जाता है नाली के कारण साफे सुद्वा नहीं होता है